हेलो फ्रेंड्स, welcome, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। फ्रेंड्स, क्या आप भी अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड भूल गए हैं या आपको भी फेसबुक अकाउंट कहीं लॉगिन करने पर आपको दिक्कत आ रही है कि आप अपने फेसबुक अकाउंट को लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं? तो इसका रीज़न ये है कि आपने अपने फेसबुक अकाउंट का जो पासवर्ड बनाया था उसे आप भूल चुके हैं। तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिंपल प्रोसेस के अंदर बताने वाला हूं कि कैसे आप चुटकी बजाते अपने फेसबुक के पासवर्ड को पता कर सकते हैं। तो आपने बिल्कुल सही सुना है। तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट एंड तक देख लेना होगा, जिससे कि आपको सारा कुछ समझ में आ सके। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आप सभी को बता देता हूँ। फ्रेंड्स, हम लोग आ चुके हैं मोबाइल स्क्रीन पर। यहाँ आने के बाद आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है। यहाँ आने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। तो आपको यहाँ पर एक देखिए एरो का या थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। आपको यहाँ क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको फिर से बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो आपको यहाँ पर एक फर्स्ट में ऑप्शन मिलता है सर्च इंजन का, सेकंड आपको एक ऑप्शन मिल जाता है पासवर्ड का, तो इस पासवर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सबसे पहले आपको ऊपर देख लेना है जो आपका सेव पासवर्ड है ये यहाँ से ऑन रहना चाहिए। जब भी आप पासवर्ड कोई चीज़ लॉगिन करेंगे तो आपका जो पासवर्ड है यहाँ आकर सेव हो जाएगा। अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको देख लेना है कि आपका जो फेसबुक है वो कहाँ पर है। तो मैं यहाँ पर अपने फेसबुक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ भी आप देख सकते हैं जो मेरा Facebook Ka Password है वो मुझे यहाँ पर देखने को मिल जाता है। मैं यहाँ पर इस आइस वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करूँगा तो मेरी जो मोबाइल स्क्रीन का पासवर्ड है वो मांगेगा, या फिर आपके मोबाइल में फिंगरप्रिंट ऑप्शन है तो उस पर भी आप क्लिक करके अपने जो पासवर्ड है उसे यहाँ से देख सकते हैं। आपका जो पासवर्ड फेसबुक का रहेगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप अपने पासवर्ड को देख सकते हैं। यहाँ देखने के बाद आपको अपना पासवर्ड पता चल जाता है। फिर आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ से आपको बैक आ जाना है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो देखने के बाद आपने अपने फेसबुक अकाउंट के पासवर्ड को रिकवर करना या देखना सीख लिया होगा और आपको पता चल गया होगा कि आप सभी पासवर्ड्स को कैसे देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को Like कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर दो यार, क्योंकि आप सभी के लिए ऐसे वीडियोस लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।